आज हम बनाएंगे बहुत ही फेमस बेड़मी पूरी और उसके साथ भंडारे वाले आलू की सब्जी जो कि बिना लहसुन प्याज की बनती है। एकदम स्ट्रीट स्टाइल रेसिपी है, लेकिन मैंने यहाँ पर रेसिपी को बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताया है, जिससे आप रेसिपी ये कभी भी बना सकते हो।
हेलो फ्रेंड्स, Netra's Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं।
Bedmi poori बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर डो लगाएंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप सूजी। आप चाहो तो बारीक वाली सूजी का इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पर मोटी वाली सूजी का इस्तेमाल किया है। आधी छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे और एक चम्मच कस्तूरी मेथी डाल देंगे। हाथों में इसे ऐसे रगड़ देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। इससे क्या होता है, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच नमक और तीन बड़े चम्मच घी डाल देंगे। घी से क्या होता है, खस्ता बनती है पूरी, लेकिन आप चाहो तो इसमें तेल का इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। अगर आपको पूरी का कलर येलो चाहिए तो आप इसमें हल्दी पाउडर मिला सकते हो। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिला दिया। अब हम इसमें पानी डालेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। तो डो बनाते वक्त एक बात का ध्यान रखना है कि डो हमारा सॉफ्ट होना चाहिए, क्योंकि सूजी जो है पानी ज़्यादा खींच लेती है, इसलिए हमारा डो ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। तो आप इसे कड़ा गूंदेंगे तो डो जो है फूल के बहुत ही ज़्यादा कड़ा बन जाएगा। तो यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाथ की हथेली से इसे गूंद लेंगे। आप इस पूरे में मैदा का इस्तेमाल कर सकते हो, पर मैंने यहाँ पर आटा का इस्तेमाल किया। इससे क्या होगा, आटे से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैंने इसे गूंद लिया है। मैंने डो को थोड़ा सा नरम गूंदा है। अब इसे ढक के कम से कम पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। पंद्रह मिनट यहाँ पर हो चुके हैं, तो ये हमारा डो रेडी हो चुका है। अगर आपको लग रहा है कि डो थोड़ा कड़ा है तो आप थोड़ा पानी डाल के इसे गूंद ले, पर यहाँ पर हमारा डो परफेक्ट है। क्योंकि हमें इसमें स्टफिंग भरनी है तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए डो। तो ये देखिए ऐसा रखना है। तब हम क्या करेंगे, छोटी-छोटी इसकी लोई बना लेंगे और लोई बना के रख देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से सारी लोई बना लेंगे और लोई बनाने के बाद हम चलते स्टफिंग बनाने के लिए, यानी कि बेडमी बनाने की प्रोसेस में। तो उसके लिए आधा कप उड़द दाल लिए, बिना छिलके वाली उड़द दाल है। आप चाहो तो दाल को पहले से पानी से धो के सुखा सकते हो या फिर दूसरी प्रोसेस मैं करती हूँ वैसे। इसे ऐसे सूखे कपड़े पे डाल के और रगड़ के साफ कर लेती हूँ, क्योंकि इसमें मैंने दाल को भिगोया नहीं है। तो यहाँ पर इसे अच्छे से रगड़ ले ताकि ऊपर से जो गंदगी जो है निकल जाए। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, इसे आप धो के भी ले सकते हो। धो के अच्छे से पोंछ ले, उसके बाद धूप में या फिर पंखे के नीचे सुखा ले, उसके बाद कर ले।
अब हम इस दाल को रोस्ट कर लेंगे, मतलब इसे भून लेना है। तो पैन में ना कुछ भी नहीं डालना है, बस इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही भून लेना है। गैस का फ्लेम यहाँ पर धीमा रखें। जब इसका कलर हल्का सा चेंज हो जाए और इसमें से अच्छे से खुशबू आ जाए तब हम इसे बंद कर लेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। और जब तक ये ठंडा हो रहा है ना तब तक हम स्टफिंग का मसाला बना लेंगे। पैन हल्का सा गर्म है, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा, आठ से दस साबुत काली मिर्च और थोड़ा सा दालचीनी। बस इतने ही मसाले चाहिए स्टफिंग में। तो मसालों को ऐसे लो फ्लेम पे बिना तेल के हल्का सा भून लेंगे और उसके बाद आप चाहो तो खलबत्ता या फिर मिक्सी जार में आप इसे कूट सकते हो। तो यहाँ पर मसालों को भून लिया है, गैस को बंद कर लेंगे। अब हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर मसाला जार में डाल देंगे। आप चाहो तो इसमें लाल मिर्च भी भून सकते हो। जार का ढक्कन बंद करें और इसे दरदरा पीस लेंगे। पाउडर नहीं बनाना, थोड़ा सा दरदरा रखना है। तो ये हमारी बेड़मी पूरी की स्टफिंग मसाला रेडी हो चुकी है। इसको हम सब्जी में इस्तेमाल करेंगे, इसे हम अलग रख देंगे। और दाल जो है हमारी ठंडी हो चुकी है। सेम ग्राइंडिंग जार में हम दाल को डाल देंगे और पीस लेंगे। दाल को पीसते वक्त हमें ध्यान रखना है कि दाल को हम दरदरा पीसेंगे, पाउडर नहीं बनाना, सिर्फ मिक्सचर को हम चलाएंगे और बंद कर देंगे। ऐसे दो से तीन बार करेंगे। ये जो दाल का पाउडर है वो ऐसा होना चाहिए, देखिए। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस ऑन करेंगे और पैन को गरम करेंगे। पैन में दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जब हल्का सा गर्म हो जाए तब हम इसमें आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और यहाँ पर आधी छोटी चम्मच हींग डाल देंगे। हींग यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी है। ध्यान रखें कि तेल ज़्यादा गर्म नहीं हो तभी ये मसाले डाल देंगे और मिला देंगे। अगर तेल ज़्यादा गर्म हो तो गैस को बंद कर देंगे। तेल ठंडा होने के बाद मसाले डाल देंगे। तब हम क्या करेंगे, ऊपर से भुना हुआ मसाला पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ पे ना थोड़ा सा मसाला मैं सब्जी के लिए रख दूंगी, आप चाहो तो पूरा मसाला ऐड कर सकते हो। भुना हुआ मसाला यहाँ पर मैंने मिला दिया है और जैसे ही सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे तभी हम इसमें दाल का पाउडर डाल देंगे। तो हमने पीस के रखा था। तो यहाँ पर ये देखिए मसाले अच्छे से मिक्स होने के बाद यहाँ पर मैंने दाल को डाल दिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। साथ में हम नमक डाल देंगे और इसे भी हम मिला देंगे। तो उड़द दाल को हमने भून लिया है और मसाले भी हमने भून लिया है। तो बस इन दोनों को अच्छे से मिला देंगे। आधे मिनट के लिए इसे धीमी आंच पे पकाएंगे। हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी डालने से दाल जो है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे पानी डाल के इसे अच्छे से मिला दे।
इसके बाद कम से कम दो मिनट धीमी आंच में इसे पकने दे। जैसे ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा, उसके बाद ये जैसे ही सूख जाएगा, ये देखिए ऐसे, ये ऐसे वाली स्टफिंग ना पूरे में बहुत ही अच्छी लगती है। यहाँ पे इसे थोड़ा ठंडा कर लिया है। ठंडा होने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच आमचूर का पाउडर। आमचूर का पाउडर इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट लेकर आता है। अमचूर का पाउडर इसमें बहुत ही ज़रूरी है। बस मसालों को थोड़ा ठंडा होने दे, फिर इसमें मिला दे। और इससे क्या होता है, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आमचूर का पाउडर नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे ये देखिए मसालों को अच्छे से मिला दिया है मैंने। तो ये हो गई है हमारी पूरी की स्टफिंग बनके तैयार। इसे बनाकर फ्रिज में आप रख सकते हो और कम से कम चार से पाँच दिन तक इसे आराम से इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ पर स्टफिंग बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इससे छोटे-छोटे बॉल्स बनाते हैं। स्टफिंग करनी है ना तो ऐसे बॉल्स बना के रखे तो स्टफिंग अच्छी आएगी, नहीं तो आपको थोड़ा-थोड़ा करके भरना पड़ेगा। तो अब हम चलते पूरी बनाने के प्रोसेस में। उसके लिए यहाँ पर स्टफिंग रखिए, लोई रखिए, थोड़ा सा सूखा आटा पूरी बेलने के लिए। अगर आपको पता है स्टफिंग कैसे भरी जाती है तो ये ट्रेडिशनल तरीका है। मतलब ऐसे कटोरी जैसे बना लेते हैं, सेंटर में ऐसे स्टफिंग रख देंगे और किनारों को ऐसे बंद कर लेंगे। ये देखिए ऐसे किनारों को एक जगह लेकर आए और ऐसे बंद कर ले, हल्का सा प्रेस करें। जो स्टफिंग जो है थोड़ी हार्ड है, इसलिए हमें क्या करना है, इसे ऐसे थोड़ा सा चपटा कर लेना है ताकि ये हर तरफ से डिवाइड हो जाए। उसके बाद हमें इसे ऊपर से बेलन चलाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाया मैंने, आप इसकी जगह तेल या घी का इस्तेमाल कर सकते हो। सूखा आटा लगाने से ये आसानी से रोल हो जाता है, लेकिन अगर आप तेल का इस्तेमाल करोगे ना तो तेल जो है फ्राई करने वाला वो गंदा नहीं होता। इसे जब तक रोल करना है तब तक ये ट्रांसपेरेंट ऐसे दिखने ना लगे। बस इतना नहीं करना कि अंदर की स्टफिंग जो है बाहर दिखने लगे। अगर वैसा हुआ ना तो पूरी जो है तेल में फट जाएगी। तो इसी तरह से सारी पूरी को हम रोल कर लेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जी बना लेंगे, उसके बाद पूरी को फ्राई कर लेंगे। सब्जी बनाने के लिए यहाँ पर तीन चम्मच तेल गरम करें। तेल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच हींग। हींग इसमें ज़्यादा डालें। इसके बाद हम डालेंगे दो इंच अदरक बारीक कटा हुआ और हरी मिर्च डाल देंगे। अदरक और हरी मिर्च को तेल में हम पका लेंगे। जैसे ही ये थोड़े से तेल में पक जाए हम इसमें डालेंगे बेसन। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम लो रखें। एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे कच्चा बेसन। बेसन के साथ हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। ज़ीरा पाउडर इसमें नहीं डालना है, सिर्फ जीरा तड़के में डालना है। अब इसे बेसन को अच्छे से भून लेंगे ताकि जो ये बेसन में कच्चापन है वो निकल जाए। जब बेसन अच्छे से पक जाएगा ना तब हम इसमें डालेंगे दो टमाटर पीस के, साथ में एक चम्मच आमचूर का पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस मसालों को पाँच से सात मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देंगे। को तब तक पकाना है कि जब तक इस किनारों से तेल नहीं निकलने लगे। ध्यान रखें कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है, तो इसमें जल्दबाजी ना करें अगर आपको सब्जी की टेस्ट बहुत ही अच्छी चाहिए तो।
धीमी आंच पर आप इसे ढक के पकने दें। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो चुकी है। तो ये हमारा मसाला अच्छे से बन के तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने तीन कप पानी डाला है। मैं यहाँ पर तीन आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ। पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला देंगे। जैसे पानी और मसाला अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तब हम इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ पर तीन उबले हुए आलू लिए मैंने, छिलका निकाल लिया है मैंने और इसे ऐसे कट करके नहीं डालेंगे, हाथों से ऐसे तोड़ के डालना है। दुकान में जो कचौरी के साथ आलू की सब्ज़ी मिलती है ना, वो भी ऐसे ही बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है लहसुन प्याज के बिना। और आलू को हाथों से ऐसे क्रश करके डालेंगे, थोड़े छोटे टुकड़े थोड़े बड़े टुकड़े करके डालेंगे। इसके बाद नमक डाल देंगे। लास्ट में हम एक चम्मच कस्तूरी मेथी को क्रश करके डाल देंगे। मिला दे इसे। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखें और इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। करी में उबाल आना चाहिए। अब हम इसमें भुना हुआ मसाला जो हमने थोड़ा सा बचा के रखा था ना, वो डाल देंगे गैस बंद करने से पहले। और इसके साथ हम डालेंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता, बस और कुछ भी नहीं डालना है। ये देखिए सब्जी में उबाल आ गया है। गैस को बंद कर लेंगे और इसे तुरंत ही गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बहुत ही आसान रेसिपी है ना, बहुत सारे फ्लेवर के साथ ये सब्जी बनती है, जितनी आसान और उतनी ये टेस्टी लगती है। तो ये हमारी कचौरी वाली आलू की सब्जी बनके तैयार है। अब हम क्या करते हैं, पूरी को फ्राई कर लेते हैं। तेल को मैंने पहले से गर्म होने के लिए रखा था। गैस का फ्लेम यहाँ पर हाई रखें। तेल ज़्यादा गर्म हो तब भी आप इसमें सावधानी से पूरी डालें। जैसे पूरी तेल में डाल देंगे, इसके ऊपर हल्का सा प्रेस करेंगे और गर्म तेल जो है ऊपर डाल देंगे। इससे क्या होगा, हमारी पूरी जो है फूल जाएगी। और इसे सावधानी से पलटना। ये देखिए ऐसे। अब हम इसे निकाल लेंगे और सेम तरीके से पूरियों को फ्राई कर लेंगे। तो पूरी को फ्राई करते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम यहाँ पर हाई रखना है और उसके बाद पूरी के ऊपर हल्का सा प्रेस करना है, तब भी हमारी पूरी फूलेगी। तो इसी तरह सारी पूरियों को फ्राई करेंगे तो पूरी हमारी रेडी हो चुकी है, सब्जी भी रेडी है। अब हम चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। गर्मा गर्म पूरी के साथ ये एकदम मसालेदार खट्टी वाली आलू की सब्जी, खट्टी तीखी, ऊपर से हींग डाला है, कस्तूरी मेथी डाला है, तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो आलू की सब्जी के साथ ये गर्मा गर्म कचौरी रख देंगे तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी बेड़मी पूरी और आलू की सब्जी बनके तैयार है। ये देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर एक कचौरी आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए पूरी की ऊपर की लेयर बहुत ही क्रिस्पी बनी है और अंदर चटपटी मसालेदार स्टफिंग है। आप भी इस सब्जी और पूरी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।